RSK Maths Monitor chapter हमारा four rational number exercise 4.2 today we discuss about the question number five what is the additive inverse of इसका हम इनवर्स निकाल लेंगे। दैट मीन्स सबसे पहले हम इसको कंबाइन करेंगे क्लोज करेंगे क्लोजर प्रॉपर्टी से। रैशनल और फ्रैक्शन में हमेशा एलसीएम से ही सोल्व होते हैं तो सबसे पहले हम इनका एलसीएम लेंगे। नाउ एडिटिव इनवर्स निकालने के लिए हमने इनको क्लोज कर रहे हैं। इनका हम एलसीएम लेंगे five, fifteen and twenty five. Five table में आते हैं सभी तो फाइव से डिवाइड करेंगे। फाइव जा पे गया, वन जा पे एंड थ्री जा पे। फाइव से फिर वन जा, one and three as it is. फिर हम थ्री से डिवाइड करेंगे, one one and twenty five and seventy five, सबको मल्टीप्लाई करेंगे। अब यहाँ हमेशा प्रोसेस होता है कि डिनोमिनेटर से तो हम एलसीएम को डिवाइड करते हैं और जो नंबर आता है वो हमेशा उसको न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करते हैं। इतना लंबा प्रोसेस नहीं करेंगे, इसको डिवाइड करना यानी यहाँ पे इसमें जो एलसीएम लिया उसी की हेल्प लेंगे। ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को छोड़कर रिमेनिंग इज थ्री, यानी थ्री पे डिवाइड होगा ये। ट्वेंटी फाइव टेबल में सेवेंटी फाइव थ्री पे जाएगा। फाइव की टेबल में फाइव थ्री जा फिफ्टीन पे जाएगा ये, और फिफ्टीन की टेबल में यानी फिफ्टीन को छोड़ दो, रिमेनिंग इज फाइव, तो ये नंबर फाइव पे जाएगा, ये वाला नंबर फाइव पे डिवाइड होगा। अब हम मल्टीप्लाई का प्रोसेस करेंगे। सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, फिफ्टीन सेवन जा वन हंड्रेड फाइव और फाइव थ्री जा फिफ्टीन। ओके, दो नंबर हैं, दोनों के साइन सेम है, दैट मीन्स दोनों को हम कंबाइन करेंगे, मिलाएंगे, ऐड करेंगे। ऐड करेंगे तो हमारे पास सिक्सटी थ्री माइनस के मिलाए तो माइनस का ही साइन रहेगा, प्लस के इकट्ठे करेंगे तो प्लस का साइन रहेगा। अब दोनों नंबर हैं, दोनों के साइन डिफरेंट, दैट मीन्स दोनों को हम क्या करेंगे, माइनस, डिफरेंट मतलब माइनस टू और फोर्टी टू। फोर्टी टू प्लस का बिग नंबर है तो प्लस के ही बचेंगे हमारे पास। अब ये रिड्यूस हो सकते हैं, कम हो सकते हैं, लोएस्ट फॉर्म में इनको राइट कर सकते हैं, तो हम कट करेंगे। थ्री टेबल से दोनों कट होते हैं, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा, और यहाँ पे थ्री टू जा सिक्स और फाइव जा, यानी फोर्टीन बाई ट्वेंटी फाइव इसका हमारा क्लोज हो गया रिजल्ट। अब इसका हमने एडिटिव इनवर्स निकालना है। एडिटिव इनवर्स दैट मीन्स इसका रिजल्ट जीरो हो। रिजल्ट जीरो कब होगा? सेम को हम सेम से सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये प्लस का तो ये माइनस का आएगा। तो is the answer of this part. Now question number six, subtract करेंगे किसको? द सम ऑफ, सबसे पहले one by fourteen and four by twenty, इन दोनों का सम। तो सबसे पहले हम सम ही निकाल लेते हैं।
ये Rational number है तो एलसीएम से दोनों को सोल्व करेंगे। फोर्टीन एंड ट्वेंटी वन का एलसीएम क्या होगा, टू से डिवाइड करेंगे, टू की टेबल में सेवन पे गया और ट्वेंटी वन एज इट इज़। फिर थ्री से डिवाइड करते हैं, seven as it is, seven three, three seven जा ट्वेंटी वन, सेवन से डिवाइड करेंगे वन जा, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, तो दोनों का एलसीएम होगा फोर्टी टू। एलसीएम को हमेशा डिनोमिनेटर से डिवाइड करते हैं, यानी जब फोर्टीन से डिवाइड करोगे तो यहाँ से देखो फोर्टीन छोड़ दे, रिमेनिंग इज थ्री, यानी थ्री पे जाएगा ये। ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन को छोड़ दें आप, रिमेनिंग इज टू, यानी ट्वेंटी वन की टेबल में ये नंबर टू पे जाएगा। थ्री वन जा थ्री और फोर टू जा एट, दोनों को ऐड करेंगे तो इलेवन बाई फोर्टी टू, ये सम का रिजल्ट फोर्टी टू। अब इसका हमने क्या करना है, सबट्रैक्ट करना है इन दोनों के सम को फ्रॉम नाइनटीन बाई, यानी माइनस नाइनटीन बाई ट्वेल्व में से हमने इसमें से सबट्रैक्ट करेंगे क्या, ये सम जो हमारा आया है इलेवन बाई फोर्टी टू। ये भी Rational number है, दोनों का हम एलसीएम लेंगे फोर्टी टू एंड ट्वेल्व का। टू से डिवाइड कर लेते हैं सिक्स जा पे और ट्वेंटी वन पे, फिर थ्री से डिवाइड कर लेते हैं टू जा पे और यहाँ पे सेवन जा पे, टू से वन और सेवन, फिर सेवन से डिवाइड करते हैं वन। इनका एलसीएम हमारे पास देखो थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व सेवन जा एटी फोर, तो यहाँ से एटी फोर। अब हमेशा इससे इसको डिवाइड करें, इससे बेटर कि हम इसकी हेल्प ले लें। ट्वेल्व सिक्स और ट्वेल्व, यानी ट्वेल्व छोड़कर रिमेनिंग इज सेवन, यानी ट्वेल्व की टेबल में ये सेवन नंबर पे जाएगा। फोर्टी टू, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, इसको रिमेनिंग करने के बाद remaining is two, that means ये फोर्टी टू की टेबल में टू पे जाएगा। अब मल्टीप्लाई करेंगे, नाइनटीन सेवन जा वन थर्टी थ्री, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, दोनों के साइन सेम है, दैट मीन्स दोनों को हम मिलाएंगे, ऐड करेंगे। फाइव फाइव एंड वन, दोनों को माइनस किए तो माइनस का ही साइन रहेगा, माइनस के नंबर मिलाए तो बाय में eighty four. Now question number six subtract करेंगे क्या, इस सम को सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे इनका सम करना है एंड फ्रॉम, फिर हमारे पास यहाँ पे टू सम्स है। सबसे पहले हम सम करेंगे, सम जो फर्स्ट है वो देखिए हमारे पास क्या है, minus six by eleven and ten by thirty three.
इन दोनों का हमने सम करना है। और एक सम टू है यहाँ पे, सम किसका हमारे पास five by nine and minus three by thirty three, इन दोनों का हमने सम करना। फर्स्ट स्टेप हम टू सम्स हैं, सम वन और सम टू, एलसीएम से सोल्व करेंगे। इलेवन की टेबल में थर्टी थ्री कम्प्लीटली डिवाइड होता है तो थर्टी थ्री ही इसका एलसीएम होगा। हमेशा बिग नंबर, अगर स्मॉल नंबर बिग नंबर को कम्प्लीटली डिवाइड करता है तो बिग नंबर हमेशा एलसीएम होता है। आप एलसीएम निकाल के भी चेक कर सकते हैं। यहाँ से इलेवन थर्टी थ्री, इलेवन से one and three, one three, यानी इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री। इलेवन से डिवाइड करेंगे तो इसको तो थ्री पे जाएगा, दैट मीन्स इसको हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। थर्टी थ्री वन जा थर्टी थ्री, तो हम इसको वन से मल्टीप्लाई करेंगे। यानी डिनोमिनेटर से हमेशा एलसीएम को डिवाइड करते हैं, डिवाइड करने के बाद जो रिजल्ट आया उसको हम न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करेंगे। सिक्स थ्री जा एटीन और टेन वन जा टेन, दोनों के साइन डिफरेंट है, दैट मीन्स माइनस करेंगे। टेन एटीन में से टेन गए, एट माइनस के ज़्यादा हैं तो माइनस के ही बचेंगे, एट बाई थर्टी थ्री। ये फर्स्ट टर्म हो गया। सेकंड दोनों का एलसीएम यहाँ से नाइन एंड थर्टी थ्री का एलसीएम, थ्री के टेबल से थ्री जा एंड वन जा, थ्री वन एंड इलेवन, इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे वन, यानी थ्री थ्री जा थ्री थ्री जा नाइन और इलेवन जा नाइन्टी नाइन। अब हम नाइन्टी नाइन को जब नाइन से डिवाइड करेंगे दैट मीन्स नाइन को छोड़कर इलेवन पे जाएगा ये, और थर्टी थ्री इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री को छोड़कर ये थ्री पे जाएगा, तो यहाँ इसकी को हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, डिफरेंट साइन की मल्टीप्लाई हमेशा माइनस होगी, और थ्री थ्री जा नाइन, दोनों के साइन अलग हैं नंबर्स के, दैट मीन इनको माइनस करेंगे। फोर फिफ्टी फाइव में से नाइन गए हमारे पास फोर्टी फोर सिक्स, तो यहाँ से नाइन्टी नाइन। अब ये हमारे पास फर्स्ट सम ये वाला और ये सेकंड सम। अब हमें सबट्रैक्ट करना है इसको फ्रॉम इसमें से, यानी सेकंड में से। सेकंड हमारे पास यानी forty six by ninety nine में से हम माइनस करेंगे क्या, जो फर्स्ट सम है एट बाय में थर्टी थ्री। दोनों का एलसीएम क्या आएगा नाइन्टी नाइन, क्योंकि थर्टी थ्री इसको कम्प्लीटली डिवाइड करता है तो दैट मीन्स बिग नंबर ही हमेशा एलसीएम होता है। नाइन्टी नाइन को नाइन्टी नाइन से डिवाइड करोगे वन, दैट मीन्स इसको वन पे मल्टीप्लाई। फोर्टी सिक्स वन जा फोर्टी सिक्स, दो सेम साइन की मल्टीप्लाई प्लस होगी, थर्टी थ्री की टेबल में थ्री पे जाएगा तो दैट मीन्स हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे इसको। एटीन थ्री जा ट्वेंटी फोर, दोनों के साइन सेम है, दैट मीन्स प्लस टेन और यहाँ से सिक्स और सेवन बाय में नाइन्टी नाइन।
Now question number 8, the difference of two rational number का, टू Rational number का डिफरेंस हमारे पास क्या है, seven by thirty two. Two number है, एक बिग नंबर होगा एक स्मॉल नंबर है, दोनों का डिफरेंस यानी माइनस रिजल्ट क्या है हमारे पास, सेवन बाई थर्टी टू। दोनों, एक बिग नंबर एक स्मॉल नंबर, दोनों का डिफरेंस हमेशा बिग में से स्मॉल को माइनस करेंगे तो result is seven by thirty two. अब if the smaller rational number is, जो स्मॉलर Rational number, अब बिग हमारे पास एज इट इज रखें, स्मॉलर Rational number हमारे पास क्या है, minus five by B sixteen. Find the और equal find the other number, हमें दूसरा नंबर निकालना है। अब यहाँ से देखें बी, दैट मीन्स जो नंबर हमने बिग नंबर फाइंड आउट करना है, जो बिग नंबर हमारे पास है, दोनों के साइन सेम है, दैट मीन्स माइनस और माइनस की मल्टीप्लाई प्लस होगी five by sixteen equal to seven by thirty two. हमें ये नंबर निकालना है तो दैट मीन्स इसको हम ये रखेंगे, बाकी को हम लेफ्ट से राइट की तरफ मूव करेंगे। बिग नंबर जो हमने निकालना है सेवन बाई थर्टी टू, इनका प्लेस यही रहेगा, इक्वल से लेफ्ट हैंड में है ये और ये इक्वल से राइट हैंड में, इसका प्लेस चेंज करें, यहाँ प्लस का इधर जाके ये नंबर माइनस का हो जाएगा। ठीक है, दोनों का एलसीएम लेंगे, sixteen and twenty, sorry thirty two, ये सिक्सटीन एंड थर्टी टू। वैसे तो इसका एलसीएम थर्टी टू ही आया क्योंकि सिक्सटीन थर्टी टू को कम्प्लीटली डिवाइड करता तो बिग नंबर हमेशा एलसीएम होता है। आप डिवाइड करके भी चेक कर लें, टू एट जा और सिक्सटीन, टू के टेबल में फोर जा और एट जा, टू के टेबल में टू और फोर, टू के टेबल में वन और टू, यानी हमारे पास टू टू जा फोर, फोर टू जा eight, eight sixteen sixteen thirty two, that means thirty two इसका एलसीएम होगा। यहाँ से यानी बिग नंबर की वैल्यू हमारे पास क्या होगी, सेवन बाई थर्टी टू में से माइनस करेंगे फाइव बाई सिक्सटीन, इन दोनों का एलसीएम हमारे पास थर्टी टू, थर्टी टू को थर्टी टू से डिवाइड करेंगे, रिमेनिंग इज वन, सेवन वन जा सेवन माइनस सिक्सटीन की टेबल में थर्टी टू टू पे जाता है, फाइव टू जा टेन, दोनों के साइन डिफरेंट है, माइनस करेंगे three by thirty two. This is the answer of this part.